नमस्कार मैं जीशान जाविद आप देख रहे हैं न्यूस नेट्वर्प टुडे सिमलिया विधान सभा के जवा के पास आज सुबा एक भीशन सड़क हाथ सा मौके पर ही एक बच्चे की मौत हो गई दूसरी मौत रीवा के संजय गांदी अस्पताल में इलाज के दौरण हम आपको बता देख आज सुबर पीक अप और बस की जोड़दार बिढ़न को आप कलपना करिए पीक अप माल्ड होने के लिए इस्तमाल होती है लेकिन उसमें बच्चों को बोया जा रहा है एक बड़ी लापरवाई करन नतीजा दो परिवारों ने अपने घर के चिराव को हमेशा भी खो दिया रीवी सडकें एक बार फिर खोन से रंगी भीसर सडक हाथसा बस और पिक अप की भिड़न्त में एक बच्चे की मौत मौके पर दूसरे की इलाज के दोनान रीवा के संजय गांदी अस्पताल में पाच बच्चे इलाज के लिए रीवा के संजय गांदी अस्पताल लाए गए थे बाकी बच्चों का उपचार जवा के समुदाइक स्वासकें में चल रहा है फिलहाल बाकी बच्चों की हालत कुछ बेहतर बताई जा रही है लेकिन उनकी चोट गंभीर है जाच के बाद नहीं हुपाएगा कि बच्चों को कहां पर फैक्चर है कितना है कितनी चोट है फिलहाल पूरी इस्तिति अभी लगबग इसपस्ट हो चुकी है दो बच्चों की मौत हुई है कुछ के हड़ियां टूटी है हम आपको बता दे रीवा जिले के सिर्मौर विधान सभा में जवा के पास आज सुबा इस्कूल बस सीधे पिकप से भिड़ गई जिसमें एक बच्चे की घटना इस सल पर ही मौत हो गई कई गंभीर हो गई कुछ बच्चों को इलाज के लिए जवा के समझाई स्वास्केंद में ले जाये गया पांच बच्चों को रीवा लाये गया जिसमें से एक की मौत हो गई अपने आप में काफी दर्दनाख हाथ सा रीवा में अर्पिता सिंग उठ नाव्या जिसकी उम्र बारा साल थी उसकी इलाज के दौरान मौत हो गई सबसे बड़ी बात पीकप और बस की ठोकर पीकप में बच्चों को ढोया जा रहा था अपने आप में एक भीचन लापरवाही जिसका नतीजा दो परिवारों के चिराग हमेशा के लिए बुच गए अब इसमें निश्चित रूप से कारवाही होगी बस का परमेट पिकप का परमेट खत्म किया जाएगा लेकिन उनका क्या जिनोंने अपने घर के चिराग को भूए आईए आपको सुनाते हैं प्रत्यक्ष दर्सी और एक्सिडेंट में घायल बच्ची ने जब हमने उनसे बात की तो उनका क्या कुछ कहना था आप भी सुनिये कैसे क्या हुआ था हम लोग खुद ही नहीं पता हम लोग बात ही कर रहते हम और राभबाग की लड़की एक दी और अंकल जी पता नहीं कैसे लड़ा दी उसमें आपको क्या बोलती हो नहीं हम सब लोग को आगे बैठे थे उसमें जो चलाते हैं गाड़ी तरक्षी स्थे उसमें लादे थे बोलते पनावती हो तुम लोग इतने वच्छे थे बेटा गाड़ी में थोड़ी देर पहले ही एक जानकारी मिली थी कि नोवजी के आसफास जो है जवा के पास में जो है एक बस का एक्सीडेंट हुआ है चोटे बच्छों की बस थी और हैड-on किसी पीकप से एक्सीडेंट हुआ है तो अभी पांच बच्चे जिनको थोड़ी ज्यादा चोट लगने की इस्तिती पाई गई थी वो पांच बच्चे यहां पर शिप्ट हो गए जैसा कि आप में देखा ही है और उता पांचों का इलाज पर शू हो गया है अभी एक घंटे के अंदर अंदर खरीग जो है यह का त बेस्ते हो जाए कि पूरी हमारी तयारी है है यहां पर होस्पीटल में हर तरीकी फी विवयर्शता कोई हयां समस्षा इस तरीखने की नहीं है है को Mazpr詐 चल रहा है कुछ बच्चे और भी डूप लगी ती जो यहां पर नहीं आए हैं यहांपे केवल पांच बच्चे आ ताज़ा तरीन खबरों के लिए न्यूज नेटवर्क टुड़े से जुड़े रहे चैनल को सब्सक्राइब करिए और बेल आइकन दबाईए और देखते रहे न्यूज नेटवर्क टुड़े